काई स्कॉलर्स मानते हैं कि इसी समय से कुरेश्ट ट्राइब के डॉमिनेशन साथ होगी थी इसलाम में पर इसलाम में भेद भाव साथ होगी तो इसको भी अनलाइज कर लेते हैं तो पहला कोश्चन ये पैदा होता है कि क्या ये चार जो कैलिफ बने थी ये इस पुनियाद पर बने थी कि कुरेश्ट से तरलुक रखते हैं ये ये युनानीम स्पीकर एक अनॉनिमसली रिटन आर्टिकल पर रिलाई करते हुए इतना ब जिन्हें आप सो कॉल्ड लवर कास्ट में इंकल्यूट करते हैं और वो तमाम अपर कास्ट के लोगों को लीट कर रहे होते हैं इन नमाज असलाम अलेकुम ये वीडियो है इन रिस्पांस टो वीडियो टाइटल रियालिटी आफ कास्टीजम इन मुस्लिम्स की बात करती हैं अगर जब आप वीडियो देखेंगे दो मिनिट में ही आपको पता चल जाएगा कि स्पेकर बार बार ये बात धोराते हैं कि वो कास्टी नहीं किया है कि कब वो कास्टिजम इन इसलाम की बात कर रहे हैं और कब कास्टिजम इन मुस्लिम की बात कर रहे हैं तो मैं इस वीडियो को दो पार्ट में डिवाइड करता हूँ जो स्पीकर ने वीडियो बनाई है पहला पार्ट ये कि जब हो CASTISM इन侏 Muslims की बात कर रहे हैं और दूसरे वो रिमार्स जब हो CASTISM इन इसलाम की बात कर रहे हैं अगर नहीं भी कर रहे हैं उससे ये inference निकल रहा है व CASTISM इन इसलाम की बात कर रहे हैं क्योंकि ये दोनों अलग अलग चीज़े हैं तो में casteism in Muslim की बात नहीं करूँगा क्यूंकि मेरा भी ये मानना है कि वो दरी वो mention of caste discrimination in Islam, हम बात करेंगे कैसे नहीं है, मगर Muslims में casteism मौजूद है, superiority complex मौजूद है, though it is not as deep as in different other communities. कि speaker अपनी वीडियो की शुरुआत में कुछ isolated incidents का जिकर करते हैं जिसमें नवाजुदीन सदीकी के नानी का जिकर करते हैं वो यह फिर कुछ और isolated incidents का जिकर करते हैं नवाजुदीन सदीकी को तो जानता ही होंगे मेरी जो दादी थी, वो दूसरी कास से थी, वो छोटी जात से थी, लेकिन आज भी उन्होंने हमें एक्सेप्ट नहीं किया कर देखा है। उनका पोता जरूर बॉलिवोड अक्टर बन गया, पर लोगों का व्यवार बजला नहीं। इंसिडेंस पर रिलाई करते हुए, स्पीकर ये मेंचन करते हैं कि आज हम कास्टीजम में इसलाम की बात कर रहे हैं। अब आप खुद इमेजिन करें कि अगर मैं ये कहूं कि बिहार की किसी गाउं में किसी की ग्रेंड मदर को मडर कर दिया जाता है और ये इस बात का सुबूत है कि इंडियन कांस्टिशन मडर की इजाज़त देता है, ये कितना अजीव आर्ग्यूमेंट होगा, या फिर ये इसिडियन की बुनियाद पर आप ये कह दें, कि इसलाम में कास्टिशन है, जब आप इसलाम की बात करते हिं, तो आपको इस्लामिक सूर्सी से ये बताना होगा, ये थाबित करना पड़ेगा, कि इसलाम में कास्टिशन है, और दो बेसिक और पॉمنンニन्ट सूर्सीज है, इ सारे चेक किये जाएंगे इन दो सूर्सिस के ओपर, अगर वो इन से मिलते हैं, इन से consistent with these sources तो उने accept किया जाएगा, अगर consistent नहीं है, तो उने accept नहीं किया जाएगा, सबसे पहले हम बात करते हैं कुरान की, कि कुरान casteism के बारे में, या tribalism के बारे में, या racism के बारे में या किसी और तरह की किसी भी discrimination के बारे में, क्या कहता है friends, अगर हम कुरान में सुरह निसा की पहली आयत की बात करें, तो इसमें Allah फर्माते हैं, किया इंसानों अपने दunyак में तमाम इंसानों को यह हिंदू हों, मसल्बान हों, सिठगों, इसाई हों या कोई भी इंसानों किसी भी कास से तर्लॉक रखते हों उसके बारे में जो काइनाथ का परणाट का क्रियेटर है वो गुरान में यह कहता है कि इन तमाम इनसानों को एक ही मर्द और और ओरत से बनाया गया है पैदा किया गया है यानि कि उनमें इन्फरियर्टी और सुप्रियर्टी का कोई तसवर नहीं है कोई बेस नहीं है इसके लावा एक और जगा लात बारको ताला कुरान में एशाद फर्माते है सुराई हुजरात के आएट नमबर 14 में एए इनसानों हकीकत ये है कि हमने तुम सब को एक मर्द और एक औरस से पैदा किया और फिर तुम्हारी कौमें और बरादरियां बना दिया यानि कि ट्राइप्स याँ गृप्स बना दिये इस पर कुरान इनका सिर्फ एक पर्पस है वो पर्पस क्या है कि एक दूसरे को इडेंटिफाई करना एक दूसरे की शनाक्त करना इसका हर गिस पर्पस ये नहीं है कि कोई इनसान किसी एक्स खांदान में पैदा होता है किसी एक्स ट्राइप में पैदा होता है और वो सिर्फ ये कहता है कि कौन शक्स अल्ला की निगाह में, क्रियेटर की निगाह में कितना बाइज़त है, इसका फैसला ये बात करेगी कि कौन शक्स कितना पाइस है, कितने अच्छे काम कर रहा है, कितने नेक काम कर रहा है, और किस तरीके से वो बुरे कामों से बच रहा यानि कि कुरान यहां तक कह रहा है कि कोई community कोई tribe किसी दूसरे tribe या community का मजाख तक न उड़ाए यह तो बात हो रही थी कुरान की अब as I mentioned कि Islam को जानने के basic prominent दो sources है पहला source हम कुरान की बात कर चुके हैं दूसरे prophet Muhammad peace and blessings भी अपान ही अब हम देखते हैं कि Prophet Muhammad peace and blessings भी अपान ही इस caste discrimination या tribe discrimination या nation या language discrimination के बारे में क्या कहते हैं Friends, यूँ तो Prophet Muhammad peace and blessings भी अपान ही कि बहुत सरे ऐसी incident हैं जहां पर उन्होंने caste discrimination, tribal discrimination, lingual discrimination या इस तरह के बाकी national discrimination को outrightly reject किया मगर यहां पर हम सिर्फ दो examples लेंगे एक sermon में Prophet Muhammad peace and blessings भी अपान ही फर्माते हैं कि Allah ने तुमसे जहालीत का तकबूर, तकबूर यानि ego या arrogance और बाप दादा पर फखर करने को खतम कर दिया है अब या तो वो मुमिन है जो तकवा इक्तियार करता है या बदकार है जो नफर्मानी करता है तमाम लोग आदम की उलाद हैं और आदम मित्टी से बनाएगे हैं यहाँ पर outrightly यह चीज़ बताई जा रही है कि आप सिर्फ दो divisions है पहला डिविजिन उन लोगों का है जो काईनात की परवर्दिगार यानि के creator की बात सुन कर उसे accept करते हैं, उसको follow करते हैं, अच्छे काम करते हैं, नेक अमिल करते हैं और दूसरे वो लोग हैं जो काईनात की परवर्दिगार की existence को negate करते हैं उनको outrightly reject करते हैं, बुरे काम करते हैं, फौशी पहलाते हैं वगरा वगरा और फिर Allah ये कहते हैं कि तमाम लोग जितने भी इनसान हैं, वो आदम की उलाद हैं और आदम वास क्रियेटिड फ्रम मड़, आदम मिट्टी से बनाए गए थे यानि कि उनमें इसके इलावा और कोई भी फरक नहीं किया जा सकता, तमाम लोग बराबर हैं फिर दो ड्वीजिन्स हैं, दो ड्वीजिन्स कोन से हैं मैं आपको बता चुका हूँ इसके इलावा जो फेमस सर्मन है प्रॉफिट मुहमद ﷺ का जिसको हम कहते हैं कि दलाद सर्मन और प्रॉफिट मुहमद ﷺ उसके बारे में अल्रेडी स्पीकर भी एक्स्प्लेइन कर चुके हैं मैं एक मरतबा फिर से पढ़ देता हूँ प्रॉफिट मुहमद ﷺ सेट कि इंसानों तुम्हारा क्रियेटर एक है, तुम्हारा बाप एक है, खबरदार किसी अरैबियन को किसी नौन अरैबियन पर और किसी नौन अरैबियन को किसी अरैबियन पर और किसी वाइट को किसी बलैक पर और किसी बलैक को किसी वाइट पर कोई फजिलियत, कोई superiority हासिल नहीं है, except piety तो ये इसलाम है, जो इसलाम दुनिया में आया ही, इस तरह की discrimination के खिलाफ है उसमें और ये सब जो चीज़े मैंने आपके सामने बियान की हैं आप खुड डिसाइड करें किया इतने आउट रैटली रिजेक्शन के बाद भी कोई शक्स ये कह सकता है या किसी के पास ये कहने का हक है कि इसलाम में कास्टिजम एक्जिस्ट करती है इसके यावा एक ओर चोड़ी से स्टोरि में बता दूँ किस तरीखेसे जो टबका था विल्नरेबल गुरुप था प्रॉफिट मुहमत पिस्ट बियस्टिज相信 पिअपन हम के टाइम पे उसको Prophet Muhammad peace and blessings be upon him ने किस तरीके से या Islam ने किस तरीके से uplift किया वह सरी example से यहाँ पर मैं आपको एकजम्पल जैद बिन हरसा या उसामा बिन जैद बिन हरसा की दे सकता हूँ यहाँ पर अमार बिन यासिर की यहाँ हजरते सुमिया की, हजरते यहासिर की example दे सकता हूँ मगर मैं आपको आज सिर्फ हजरते बिलाल की example दूँगा हजरते बिलाल जो के अभिसीनिया यानि के हपचा से तलुक रखते थे वो एक foreigner भी थे, वो एक black भी थे, वो एक slave भी थे इसलाम से पहले, इस तरह के किसी भी शक्स के साथ, कोई साथ में रहना दो दूर उनके साथ बैठ कर खाना खाना भी पसंद नहीं करता था, हाथ मिलाना पसंद नहीं करता था उनको बहुत बुरी तरीके से मारा जाता थी, उनको कोई भी rights हासिल नहीं थे मगर जब इसलाम आता है वो ही हज़रते बिलाल जिनके साथ बैठ कर कोई खाना खाना पसंद नहीं करता है वो मुस्लिम की सबसे प्रॉमिनेंट प्लेस सबसे सेकर्ड प्लेस यानि के खाना चाबा के ऊपर चड़कर अजान देते हैं इतना ही नहीं वो हज़रते बिलाल जिनके लिए सलर से इस्तेमाल किये जाते थे जो सलर है या इबने सोदा ओ सन अफ ब्लैक मदर जो के बहुत एक डेरोगेटरी वोट था सलर था जो के उनको दिया गया था या उनको कॉल किया जाता था इस नाम से वो ही जब इसलाम इंपलिमेंट होता है तो उसी बिलाल को जो खुद को अपर मोस्ट ट्राइब से तल्लुक रखने वाले लोग समझते थे जो भी इसलाम ले आए तो भज़ते बिलाल को पहले इपने सोधा या सन अफ ब्लैक मदर कहके पुकारते थे और इसलाम आने के बाद वो हज़ते बिलाल को या सयदना ओवर लीडर कहके पुकारने लगे अब खुद अपन्दाजा लगाएं कि क्या इसके बाद किसी शक्स को ये कहने की इजाज़त है कि वो ये कहे कि इसलाम पर्मोट्स कास्टिजम के लाबा एक और जगा जब स्पीकर अपरकास्ट हिंदूस की कनवर्जन की बात करते हैं अब आप सोच रहे होगे कि लोवर कास्ट हिंदूस जब कनवर्ट करते हैं तो वो लॉजिक तो समझ आती है कि वो कास्टिजम से परिशान हो गए हैं और वो इसलाम में जाना चाहता है ये अपरकास हिंदूस ने क्यों डिसाइड किया कनवर्ट करने का, कि आप मेरे राजा को कैदी मत रखो, बाच्छा ने ये बात मान ली, पर एक कंडिशन पर, कि अलादिया खान के पूरवज को इसलाम अपना ना हो, इसी के वले से अलादिया खान का परिवार, भ्राह्मन सम में कई बार हो, तो इससे इंफरेंस ये निकलता है, ऐसा लगता है, कि स्पिकर ये कहना चाह रहे हैं, कि जो अपरकास हिंदूस की कनवर्जेंस हुई है, वो फोर्सुल कनवर्जेंस, उनके पास कोई ओर रास्ता नहीं था, एक्सेप्ट, एक्सेप्टिंग इसलाम, मक्त ह historically ये बात गलत है, effectively ये बात बिलकुल सही नहीं है, इस तरह का अगर कोई isolated incident हुआ भी है, तो ना तो उसको मुस्लिम स्पोर्ट करते हैं, नहीं इसलाम स्पोर्ट करता है, इसलाम का clear stance है, इस पे बंदूग रखकर किसी को इसलाम कबोल नहीं करवा सकते हैं, और Quran clearly says about this, कि द examples देता हूँ, पहली example 7th century के ब्रह्मन किंग चीर्मन पिरुमल की है, ये केरला से तरलुक रखते थे और जब इन्होंने इसलाम की बारे में जाना, तो ये इसलाम से impress होकर इसलाम ले आए, और भी examples हमें मिलती हैं, जिसमें बहुत सारे अपर कास्ट से तरलुक रखने वाले लोगों ने इसलाम से impress होकर इसलाम को embrace किया जिसकी एक बड़ी example कश्मीर रीजन है, कश्मीर रीजन में हर तरह की कास्ट के लोग रहते थे और जब इसलामिक स्कॉलर्स ने आकर कश्मीर में इसलाम प्रोगेट किया, तो तमाम कास्ट के लोगों ने इसलाम से impress होकर, इसला निकल रहा है स्पेकर की बातों से वो फैक्चली हिस्टॉरिकली सही नहीं है इसके अलावा जब स्पेकर मुस्लिम के कास्ट्रक्चर को एक्स्प्लेन करते हैं वो तीन कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं अश्राफ अजलाफ अरजाल यह जो कैटेगरीज हैं यह अकैडमिकली बहुत साउंड हैं अकैडमिकली इस्तमाल किये जाते हैं और बहुत सारे डाकुमिंट्स में भी यह सारी मेंशन्ट्स हैं मंगर ग्राउंड में 99% लोगों को तो यह टर्मिनॉलोजीज ही मालूम नहीं है के श्राफ क्या होता है आजलाफ क्या होता है अरजाल क्या होता है जब तक आप उन्हें एक्सप्लेइन नहीं करेंगे प्राब्लम वहां पर आती है जब स्पीकर इस कास्ट्रिक्ट्टर को कंपेर करते हैं झानिशोथ बबड़ंएट न brain З texts और books and religious clerics, whereas it is not the same case with the caste structure explained by the speaker amongst Muslims, Muslims में जो caste structure explained academically किया जाता है, जो speaker ने explain किया है, ना तो उसको religion support करता है, नहीं religion की जो text है, या जो books है, वो उसको support करती है, और नहीं religious clerics उसको support करते हैं, religious text और clerics तो outrightly deny और reject करते हैं, इस तरह के किसी भी caste discrimination को books के सथ तक जाकर deny और इसके खिलाफ movement खड़ा करने की बात करते हैं, वो already मैं आप से जिकर करी चुका हूँ when I explained about caste view of Islam by Quran and the Prophet Muhammad peace and blessings पे अपहनी, दूसरा जो point है, वो ये है कि कभी भी Muslims ने या Islam ने कभी भी किसी भी caste के लोगों पर किसी भी institution के दर्वाजे बंद नहीं किये, कभी भी in the whole history of Islam, in the whole history of Muslims, आपको कभी ये चीज़ नहीं देखने को मिलेगी कि कि किसी so-called upper caste के शक्स ने को institution तामीर किया और इस institution के दर्वाजे सिर्फ upper caste Muslims के लिए रखे, let it be universities, let it be mosque, let it be मदारिस, आप कोई भी example ले लें, कहीं भी आपको इस तरह का example नहीं मिलता है, whereas on other side, you see such discrimination, और तीसरा argument ये है कि Islam में बिलकुल ये Muslims में untouchability exist नहीं करती है, isolated incidents की बात नहीं कर रहा हो, जब भी हम बात करते हैं तो in general बात करते हैं, तो untouchability किसी भी level पर exist नहीं करती है, हाँ, वह सारे ऐसे लोग हैं कि वो अपनी बरादरी के बाहर शादिया नहीं करते हैं, वह सारे मालूम होगा कि पहली रो में कौन खड़ा होता है, दूसरी में, तीसरी में, चोथी में, पांचवी में मस्चित की बात कर रहा हूँ, और आपको तो हजारों की तादात में ऐसे लोग मिल जाएंगे, जिनने आप so called lover caste में include करते हैं, और वो तमाम upper caste कास्ट के लीड कर रहे होते हैं इन नमाज, वो उनके घरों में जाके दौाएं कर रहे होते हैं, यानि कि आज भी हमारे यहां पर यह रिवायत मुझूद है, हर जगा मुझूद है, पुरे इंडिया में मुझूद है, कि जो किसी भी caste से तलुक रखने वाला कोई भी शक्स अगर वो इमाम है, तो वो हर एक घर में जाकर दौा करता है, परे करता है, whereas it is not the same in the case with casteism structure which exists in Hinduism, you know the reality. और आखरी बात यह कि casteism Muslim में exist करता है, caste, discrimination, superiority, complex भी exist करता है बहुत सारे लोगों में, मगर जितना deep rooted दूसरी community में है, उतना deep rooted Muslims में नहीं है, Muslims में किसी lower caste को सिर्फ इसलिए कतल नहीं कर दिया जाता कि वो lower caste से तलुक रखता है, किसी lower caste की बेटी या किसी lower caste की बेहन को सिर्फ नहीं कर दिया जाता कि वो lower caste से तलुक रखता है, whereas on other cases, every year hundred of people are killed just because they belong to Shudras, they are Dalis, people or women are being raped just because they are Dalit, यह इसलिए में समझता हूँ कि इससे बड़ी ज्यादती नहीं हो सकती कि आप casteism in Muslims को compare करें casteism in Hinduism को, कि बाद speaker एक unauthentic, anonymously written article पर रिलाई करते हुए, इतना बड़ा statement दे देते हैं कि अलिगर्ण Muslim University में भी casteism exist करती है, शादी तक सीमित नहीं है, मैं अलिगर्ण Muslim University में पढ़ता था, इस institution में धर्म का अभी मुद्दा नहीं था, बलकि मेरी caste का था, यह लिखा गया एक blog में, जून 2019 में, जिसके बारे में Muslim समाज में बहुत च अलिगर्ण Muslim University में पढ़ता है, और इस article के पहले पैरा में, ऑथर जो है, वो खुद कहते हैं, कि उनके साथ कभी भी इस तरह के कोई discrimination नहीं हुई, तो फिर पुरी का पुरा आर्टिकल ही बेबुनियाद हो जाता है, जितनी भी story है, वो हेर से है, कि मुझे मेरी senior ने कहा, कि ऐसा हुआ किसी के साथ, यह इन arguments पर आप इतने बड़ institution पर कैसे ही allegation लगा साथ, कि दूसरी बात यह कि मैंने कहा, कि मैं 6 सार अलिगर मुस्लिम उनिवस्टी में लेकर गए हैं, वहाँ पी जितने भी seniors थे, teachers थे, जहां भी आसपास के लोग थे, उन्होंने हमें वो तमाम चीज़ें unlearn करना सिखाई हैं, हमने एक दूसरे से मुहबत करना सीखी है, वहाँ पर respective of knowing each other's surname, अलिगर मुस्लिम उनिवस्टी अगर कोई मुझे ये कहे कि अलिगर मुस्लिम उनिवस्टी में region basis for discrimination होती है, lobbies बनती है, मैं उसको बिलकुल accept करूँगा, वहाँ पर वो बात exist कर रही है, वो evil exist कर रही है, मगर कोई मुझे ये कहे कि कास्ट के बुनियाद पर किसी का सथ discriminate किया जाता है, किसी का मजाग खु सकती, और as I mentioned के speaker ने जिस article पर रिलाइक किया है, वो anonymously लिखा गया है, और anonymously इस तरीके से लिखा गया है कि without mention of any report, without mention of any incident, उस article को जो है वो पेश करना में समझता हूँ, ये ज्यादती है इतने बड़ी institution के पास, speaker को थोड़े solid grounds पर statement देते हैं कि जैसे उन्होंने बहुत सा statement बनती नहीं है, हाँ इस बात पर बात होनी चाहिए कि अलिगर मुस्रीम उनिवस्टी के वाइस चांसलर कितने so-called lower caste से तल्लुक रखते हैं, इस पर बात होनी चाहिए, इस पर research होनी चाहिए, इस बात पर इस institution के बारे में, जिस तरीके से इस पर बात होनी चाहिए कि high courts के कितने judges जो हैं, वो SC community से तल्लुक रखते हैं, सुप्रीम कोर के कितने judges जो हैं, वो SC community से तल्लुक रखते हैं, या फिर so-called lower caste से तल्लुक रखते हैं, जिस तरीके से उने institutions में बैतरी लाई जाए, उसी तरीके से अलिगर मुस्रीम उनिवस्टी बिग अन इंस्टूशन, उस चीज़ कही कही है, कि सरसीद एहमत खान खुद एक कास्टियस्ट थे, उनमेरे में सिर्फ में इतना कहूंगा, कि सरसीद एहमत खान ने institution बनाया और आपनी पुरी जिंदगी लगाकर अलिकर मुस्रीम उनिवस्टी तामीर की, तो सवाल ये पैदा होता है, कि ये statement दे देना कि सरसीद कास्टियस्ट थे, ये किस उनियाद पर है, कि सरसीद एहमत खान ने कभी भी किसी भी लोवर कास्ट से तरलुक रखने वाले student को ये कहकर admission reject किया, यह कोई किसी तरह का कोई policy बनाए कि कोई भी so-called लोवर कास्ट से तरलुक रखने वाला बच्चा अलिकर मुस्रीम university में admission नहीं ले सकता, क्या इस तरह कोई policy आप जानते हैं, क्या सरसीद के बारे में इस तरह का कोई आप comment जानते हैं, जहांपे सरसीद ने ये कहा हो कि ये institution so-called लोवर कास्ट के बच्चों के लिए नहीं है, सिर्फ अपर कास्ट के बच्चों के लिए है, और तीसरी important point जो म Muslim university में मुहमदनल एंगलो औरिंटल कॉलेज के वक्त में सरसीद के दोर में जो बच्चे पढ़ते थे, क्या सरसीद ने अपर कास्ट और लोवर कास्ट के बच्चों को अलगलग classroom में बिठाया, क्या अलगलग lines में बिठाया, अलगलग रोज में बिठाया, क्या वो उनका त इसलाम से कोई लेना देना नहीं है, सरसीद जैसे आप हजारों scholars को लेकर आ जाएं और उनके contributions को remove करते हैं, तब भी Islam will remain as Islam, वो इसलाम जो Prophet Muhammad peace and blessings be upon him ने इस पूरी दुनिया को दिया था, और तर आखिर में आकर ये statement भी देते हैं, कि हो सकता कि Islam में कास्ट इसम नहों मगर Muslims में हैं, मगर Muslims में कास्ट इसम कैसे हैं, इसके बारे में दो theories हैं, एक theory के बारे में वो ये कहते हैं, कि Prophet Muhammad peace and blessings be upon him के बाद, जो चार कैलिफ रहे हैं शुरू के, जिनको right guided कैलिफ पिका जाता है, हज़ते वब बकर, हज़ते उमर, हज़ते उसमार, हज़ते अली, including six months of इमाम ह तो ये तीस साल की right guided, जो कैलिफ थी, इसमें भी जो चार लोग थे, चार कैलिफ थे, वो चारों के चारे कुरेश से तरलुक रखते थे और पेकर का ये कहना है, कि कुछ लोगों का ये कहना है, कि जो कास्टिजम की बुनियाद है, वो यहीं से पढ़ना शुरू हो गई थी सुननी इसका मानना है, कि प्रॉफिट मुहमद के बाद चार खलीफा बने, जो मानने जे प्रॉफिट मुहमद के सकसेसर्स थे, ये थे वो लोग जो इसलामिक वर्ल्ड को रूल करें, अबू बकर, उमर, उत्मान गानी और अली, इन चारों खलीफा में एक चीज कौम हो थ इसलिए काई स्कॉलर्स मानते हैं कि इसी समय से कुरेश ट्राइब के डॉमिनेशन साथ होगी थी इसलाम में पर इसलाम में भेद भाव साथ होगी तो इसको भी अनलाइज कर लेते हैं, तो पहला कोश्चन ये पैदा होता है कि क्या ये चार जो कैलिफ बने थी ये इस बुनियाद पर बने थी कि ये कुरेश से तरलुक रखते हैं, ये यूनानी मसली तमाम मुस्लिम्स ने इनको जो है वो इलेक्ट किया था, तो हमें आंस जायदा इसलाम जानता है, उसे मुसलिम्स का लीडर बनना है, और जो पौफिट सल्लिल्लाहुली वली सल्लम के साथ सबसे जायदा रहे हैं, तो वो सबसे जायदा इसलाम जानते हैं, इसलिए उनको खलीफा बनाया गया, कैलिफ बनाया गया, ये था परसेप्शन इसके पी जो काजी थे, जो आफीसर्स थे, मिनिस्टर्स थे, क्या वो सब के सब भी कुरेश से तरलुक रखते थे, क्योंकि डिस्क्रमिनेशन हो रहा है, तो हर लेवल पे हो रहा होगा, गौवर्नर्स जो थे राशिदून के वक्त में, रेपले रे इंपॉर्टेंट रोल, क्योंकि उ आमने सिरु पांच नाम रखूंगा, जो के कुरेश से इलावा बाकी ट्राइब से तलुक रखते थे, कुछ सलेव थे, कुछ डाउन ट्रोडन, वल्नरेबल ग्रुप से तलुक रखते थे, और उन्हें हाई पोजिशन्स दी गए, उन्हें मिनिस्टर बनाया गया, उन्हें फारिस से आके जो है वो गवर्नर का ओदा समभाल रहा है, मिनिस्टर बन रहा है, कोई किसी और जगा से आके गवर्नर का ओदा समभाल रहा है, तो ये देना के पाउर स्ट्रुक्चर रिमेंड इन कुरेश इस मैधी बोगस, दूसरा नाम सहल बिन हुनेव, ये और कबीले स ओस्ट्रुक्र रहा है, ये आस्मान बिन हुनेव का, ये और इस ट्रुक्र रहा है, इने समया वालद पर इसलम हुआ, उनके उपाइबा इतना जलम ह уч़ों Virginia, ये उनके बेटे हैं यानि इतनी नफरत थी कि उनके वालिद को भी कतल कर दिया गया उनकी वालिदा उनकी मदर को भी मात दिया गया इन्हें हज़रते उमर ने कूफा का गवर्नर बनाया इसे अब अंदाजा लगा सकते हैं कि पाउर्ट स्ट्रक्शर में सिर्फ कुरेश के ही लोग नहीं थे बलके जो पहले स्लेव रह चुके हैं वो भी थे, अलग-अलग ट्राइप्स में रहने वाले लोग थे हम सब को इस चीज पे काम करना चाहिए कि जो हमारे अंदर स्प्रियर्टी कंप्लेक्स है वो खतम किया जाए क्योंकि जिस दिल के अंदर प्राइट है स्प्रियर्टी कंप्लेक्स है उस दिल के अंदर फेथ नहीं हो सकता, इमान नहीं हो सकता said by Prophet Muhammad peace and blessings be upon him Thank you so much